नमस्कार दर्श नियूज में आप सभी दर्शकों का स्वागत है मैं प्रितिद्याल आपके साथ हाजीपूर अपराधियों की फैक्टरी बन गई है जिसे इस्थानिय प्रशासन का सनरक्षन प्राप्त है बता दे कि ऐसा कहना है पुर्णिया के सांसत पपुयादव का जी आपको याद दिला दे कि हाजीपूर लोजपा रामविलास के सुप्रीमो वकेंद्रिय मंतरी चिराग पासवान का लोकसभा शेत्र है चिराक पासवान हाजिपूर के सांसद है और ऐसे में अब पूर्णिया के सांसद पपूय आदव ने हाजिपूर को लेकर के बड़ी बात कह दी है साफतोर पर उन्होंने कहा है कि हाजिपूर अपराधियों की फैक्टरी बन गई है और ऐसा पप्पु यादव ने क्यों और कब कहा हम आपको विस्तार से बताते हैं आपको बताते कि पप्पु यादव ने अपने सोशल मेडिया अकाउंट के जरीए एक पोस्ट शेयर किया और इस पोस्ट के जरीए ही उन्होंने पूरी घटना को लेकर के जानकारी दी और हाजिपुर को लेकर के ये बड़ी बात कह दी है तो क्या कुछ पप्पु यादव ने अपने पोस्ट में लिखा है सबसे पहले हम वो आपको बता देते हैं तो आप अपने स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि कई सारे फोटोस को पपु यादव ने शेयर किया है और उन फोटोस को शेयर करते हुए पपु यादव ने लिखा कि हाजिपुर अपराधियों की फ्रैक्टरी बन गई है जिसे स्थानिय प्रशासन का सनरक्षन प्राप्त है तभी हत्या यहाँ सरे आम हो रही है और पुलिस निर्दोश लोगों को जूटे मामले में फसा कर जेल भेज रही है यह है बिहार के law and order का नया model हम जानना चाहते हैं कि हाजिपुर अपराध मुक्त कब होगा मुझे समझ नहीं आता लोग राजनीती करने के लिए आते हैं पुलिस अपराधियों को दामात की तरह बचाती है और नेता जात की ठेकेदारी करते हैं नतीजा आम लोगों को भुगतना पड़ता है आगे पपुयादव ने ये भी लिखा कि आज हम हाजिपुर के दिग्धी में पंकज राय जी और जुगल किशोर राय जी के पुत्रे शीवानन्द राय जी की हत्या कर दी थी आज हम दोनों के घर गए और वहां अपनी गहरी शोक समवेदना व्यक्त की लेकिन या घटना मन को व्यथित करने वाला है दबल इंजन की सरकार है अपराधियों की बहार है माफियाओं की भरमार है ये कैसी सूशासन सरकार है तो कुल मिला कर देखा जाए तो एक आपराधिक मामले में पपुयादव हाजिपूर पहुचे थे जी हां हत्या के बाद परीजनों से मिलने के लिए पपुयादव हाजिपूर पहुचे थे जहां परीजनों की इस्थिती को देखते हुए देखने के बाद उनकी बातों को सुनने के बाद पूरी घटना की जानकारी लेने के बाद पपो यादव ने हाजिपूर को लेकर के बड़ी बात कह दी उन्होंने स्थानिय प्रशासन से लेकर के सरकार तक पर आवाज उठाई सवाल खड़े कर दिये साफतोर पर उनका कहना हुआ कि आखिर हाजिपूर कब तक अपराध मुक्त होगा बता दे कि पिछले दिनों से लगातार बिहार में जो अपराधी घटनाय है वो देज हो गई है बढ़ी हुई है जो अपराध का ग्राफ है वो लगातार बढ़ता जा रहा है ऐसे में आपको बता दे कि जो सवाल है वो सीधे सीधे सरकार पर उठाये जा रहे है और अगर बात करे हाजिपूर की तो हाजिपूर लोग सभाश्रेत चिराक पासवान का है और जिस तरह से ये घटना हुई है उसे लेकर के पपू यादव हाजिपूर पहुचे थे जहां परीजनों से मुलकात के बाद उन्होंने हाजिपूर को अपराधियों की फैक्ट्री बतार डाली है और इतना ही नहीं उन्होंने बरी बात कह दी है कि यहां के अपराधियों को स्थानिय प्रशासन का सनरक्षन प्राप्त है तो कुल मिलाकर देखा जाए तो अपडात को लेकर के जो सरकार है वो पूरी तरह से घिरती जारी है विपक्ष पिछले दिनों से लगातार सरकार पर हमला वर थे तो वहीं ये भी देखा गया कि नेता प्रतिपक्ष तेज़स्वी यादव लगातार क्राइम बॉलेटिन जारी कर रहे हूं और सरकार पर लगातार हमला भी है तो ऐसे में अब पपूयादव भी गुस्से में लाल पील होगे हैं आपराधी घटनाओं को लेकर के और उन्होंने हाजिपूर को लेकर के बड़ी बात कह दी है और इसके साथी साथ उन्होंने कोई सवाल भी खरे कर दी हैं तो वहीं अब देखने वाली बात होगी कि जिस तरह से पप्पु यादव का ये गुस्सा फूटा है तो ऐसे में हाजिपूर में आगे आने वाले दिनों में किस तरह की गतिवीदियां होती है तो फिल हाल के लिए इस खाबर में इतना ही अगर आपने भी तो हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जब सब्सक्राइब कर दे इसके साथ ही एगर ही वीडियो फेस्बुक के माधियम से देख रहे तो पेज को लाइक करना ना भूले